पूर्णमेवावशिष्यते। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। शङ्करं शङ्कराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वंदे भगवन्तौ पुनः पुनः। ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। नैष्कर्म्य सिद्धि में प्रथम अध्याय के सड़सठ नंबर श्लोक के ऊपर विचार हुआ। सिक्सटी सेवन। सकृत प्रवृत्तिया मृदनादि क्रियाकारक रूपभृत। अज्ञानम आगम ज्ञानम सांगत्यम नास्त्यतो नयो। क्रियाकारक के स्वरूप को भरण पोषण करने वाला है अज्ञान। अज्ञान हो तो क्रियाकारकत्व आएगा, मैं करता हूँ, देवता आदि फल देंगे, स्वर्ग आदि फल मिलेगा, है कि नहीं? ऐसा हो गया अज्ञान। और ऐसे अज्ञान को ज्ञान <clears throat> उत्पन्न होते ही नष्ट कर देता है। सकृत प्रवृत्तियाँ मृदनाति नाशयति। और ज्ञान कैसे प्राप्त होगा? आगम ज्ञानम, आगमेन ज्ञानम इति आगम ज्ञानम। इसलिए मैं ब्रह्म हूँ, मैं अकर्ता अभोक्ता हूँ, मैं असंग हूँ, ये ज्ञान तो शास्त्र का विचार करने पर होगा ना। इसलिए का आगम ज्ञानम। इसलिए ज्ञान से अज्ञान की निवृत्ति हो गई, और अज्ञान निवृत्ति का फिर कर्म कैसे होगा? इसलिए ज्ञान और कर्म में सांगत्य मतलब समुच्चय नहीं होगा। आगे देखो, और षठ नंबर श्लोक का विचार होगा।
थोड़ी सी टीका है सेवेंटी थ्री नंबर पेज में। नानात्व शून्यम अद्वयम ब्रह्म इति अवगम्य, उपगम्य। ब्रह्म जो है अद्वय एक है व द्वितीयम नेह नानास्ति किंचन। उसमें किसी प्रकार का नानात्व, नाना मतलब भेद। भेद नहीं है ब्रह्म में, सजातीय भेद भी नहीं है, विजातीय भेद भी नहीं है, स्वगत भेद भी नहीं है। ऐसा ये वेदांत का सिद्धांत हुआ। तद ज्ञानस्य कर्मणा समुच्चयो निराकृत, ऐसा जो ज्ञान है, स्वरूप को जो स्वरूप का जो ज्ञान है, अद्वैत ब्रह्म का ज्ञान, बाकी ज्ञान तो कर्म के साथ समुच्चय होगा, ठीक है ना। <clears throat> मैं अमुक वर्ण का हूँ, मैं अमुक आश्रम का हूँ, स्वर्ग आदि फल मुझे मिलेगा, ठीक है ना। देवता का ज्ञान, द्रव्य आदि का ज्ञान, ये भी ज्ञान है, शास्त्र का ज्ञान। लेकिन ऐसे ज्ञान का कर्म के साथ समुच्चय तो हो जाता है। लेकिन मैं असंग ब्रह्म हूँ, इस प्रकार का जो ज्ञान है, अद्वितीय ब्रह्मात्मा का ज्ञान, उसका समुच्चय नहीं हो सकता है कर्म के साथ। ये कब बात कही गई। <clears throat> टीका में देखो आगे थोड़ी सी, संप्रति चौसठ चौहत्तर नंबर में देखो, संप्रति द्वैताद्वैतात्मकम ब्रह्म इति उपगमे अपि न संभवति। कुछ लोग कहते हैं कि ब्रह्म अद्वैत नहीं, ब्रह्म द्वैताद्वैत है, ऐसा मानते हैं कुछ लोग। ब्रह्म अद्वैत स्वरूप नहीं है, द्वैता द्वैत अद्वैत रूप दोनों है। हम किसी का भी अप्रामाणिक नहीं कहते हैं, सभी वाक्य प्रमाण है। ये एक निम्बार्क आचार्य है, जो निम्बार्क आचार्य है उनका मत है ब्रह्म द्वैत भी है हो सकता है, अद्वैत भी हो सकता है, क्योंकि अद्वैत का निरूपण है ही उपनिषद में एकम अद्वितीयम इत्यादि है कि नहीं। और द्वैत का भी निरूपण है, द्वासुपर्णा सौजा सखाया समान वृक्षम परिसस्व जाते, इसलिए ब्रह्म द्वैत स्वरूप भी है अद्वैत स्वरूप भी है। द्वैता द्वैतात्मक मानते हैं वो लोग, <clears throat> समझ में ना। तो उनका कहना क्या है, जैसे दृष्टांत देते हैं, वृक्ष का दृष्टांत देते हैं। वृक्ष में शाखा अनेक होते हैं, पत्र है, पुष्प है, बहुत शाखा है, तो शाखा को लेकर के द्वैत भी है, स्वगत भेद तो हो जाएगा ना। <clears throat> शाखा आदि को लेकर के स्वगत भेद हो जाएगा।
लेकिन शाखा आदि जो भी दिखे अब वृक्ष तो है, इसलिए वृक्षत्व न एक ही है और शाखा आदि के भेद से अनेक है है ना? इसलिए द्वैत भी होगा, अद्वैत भी होगा। जैसे समुद्र में देख लो, तरंग आदि कोई छोटा तरंग, कोई बड़ा तरंग दिखता है तो अवयव को लेकर के द्वैत हो जाएगा। और जो भी तरंग है वो सब समुद्र ही है, इसलिए अद्वैत है। सच में कि नहीं? ऐसा मानते हैं वो लोग। मिट्टी से घट होता है, घटत्व ना क्या है? द्वैत है। और मृत्तिकात्व ना अद्वैत है, इसलिए द्वैताद्वैत मानते हैं वो लोग। ठीक है ना? इसलिए सभी वस्तु कैसा है? द्वैताद्वैतात्मक है। द्वैत भी होता है, अद्वैत भी होता है, भेद भी होगा, अभेद भी होगा। <clears throat> तो ऐसा उनका कहना है। तो ब्रह्म को द्वैत अद्वैत रूप मानने पर भी ज्ञान और कर्म में समुच्चय नहीं हो सकता। हम नहीं मानते द्वैतात्मक, मान भी लिया तुम ब्रह्म को द्वैताद्वैतात्मक, फिर भी ज्ञान और कर्म का समुच्चय नहीं हो सकता, ये कह रहे हैं। सिक्सटी एट में देख लो, मूल में, एवं तावत अनानात्वे ब्रह्मणि, ब्रह्म तो नाना नहीं है, ब्रह्म तो अद्वैत स्वरूप है, फिर भी ज्ञान कर्मणो समुच्चय निराकृत, ज्ञान और कर्म का समुच्चय तो निराकरण कर दिया अभी तक। अथ अधुना अभी क्या कहना चाह रहे हो? <clears throat> पक्षांतर अभिवगमेना भी, पक्षांतर यही हुआ, ब्रह्म को द्वैत अद्वैत रूप मानने पर भी हाँ, अवस्था ने पूर्ववत अनाश्वासो, पहले की तरह अनाश्वास हो जाएगा। मतलब क्या है? ज्ञान ज्ञान और कर्म का समुच्चय नहीं हो सकता। तथा इसी प्रकार से अविधीयते, अब उसका निरूपण हम करते हैं, कहा कहते हैं। <clears throat> सिक्सटी एट में देख लो, अनुत्सारित नानात्वं ब्रह्म यस्यापि वादिनः तन्मतेनापि दुस्साध्यो ज्ञान कर्म समुच्चयः। कहते हैं यस्यापि वादिना, जिस वादियों के मत में वेदांत से अतिरिक्त अद्वैत वेदांत को जो नहीं मानते हैं, <clears throat> तो उनके अनुसार भी है ना, ब्रह्म कैसा है? बोलते कि अनुत्सारित नानात्वम, जहाँ पर नानात्व भेद का सर्वथा निराकरण नहीं किया गया, अनुत्सारितम है ना, हाँ मतलब अनिराकृतम नानात्वम यस्य, जिस ब्रह्म में भेद का सर्वथा निराकरण नहीं किया गया, स्वगत भेद, बाकी भेद तो नहीं है, सच में ना? सजातीय भेद भी नहीं है, विजातीय भेद भी नहीं है, लेकिन स्वगत भेद मान लेते हैं भैया। जैसे वृक्ष में शाखा, इस प्रकार ब्रह्म में जो अवयव है, समझ में ना, जीव है, जगत है, ऐसा मानते हैं वो लोग। तो उनके मत में तन मतेना भी ज्ञान कर्म समुच्चय दुस्साध्य, फिर भी ज्ञान और कर्म का समुच्चय नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? इसी चीज़ को आगे कहेंगे, अगले श्लोक में कहेंगे। देखो, तस्य विभागोक्ति दूषणा विभाग प्रज्ञप्ते, है ना। अब ये कह रहे हैं, देखो <clears throat> विभाग का कथन करेंगे, विभाग का कथन करेंगे कि ब्रह्म को तुम अपने से भिन्न मानते हो कि अभिन्न मानते हो? आपका स्वरूप ब्रह्म है कि ब्रह्म नहीं है, है कि नहीं? आत्मा ब्रह्म से भिन्न है कि ब्रह्म से भिन्न है? ये आत्मा, ये ब्रह्म आत्मा है कि अनात्मा है? कहने का मतलब ब्रह्म आपसे भिन्न है कि ब्रह्म आपसे अभिन्न है, ये विचार किया जाएगा। देखो, इसको कहते हैं विभागोक्ति। क्यों कह रहे हो? दूषणा विभाग प्रज्ञप्त है, है कि नहीं? ये दोष का विभाग करके ज्ञान कराने के लिए। किसी भी पक्ष में तुम्हारा जो है ज्ञान नहीं हो सकता, ब्रह्म भाव की प्राप्ति नहीं हो सकता है। <clears throat> ये बोलते हैं भैया, ज्ञान कर्म का समुच्चय से ब्रह्म की प्राप्ति तो नहीं हो सकती। कैसे बताएंगे देखो। <clears throat> ब्रह्मात्मा वा भवेत्तस्य यदि वा नात्मरूपकम् आत्मानाप्तिर्भवेन् मोहाद् इतरस्याप्यनात्मनः। देखो कहते हैं तस्य जो मानते हैं भेदाभेद, भेद भी होता है अभेद भी होता है। तस्य मते कहते हैं कि ब्रह्म आत्मा वा भवेत् यदि वा अनात्म रूपकम। ये बताओ ब्रह्म आत्मा है कि अनात्मा है? तात्पर्य क्या हुआ? ब्रह्म आपका स्वरूप है, मतलब ब्रह्म आपका स्वरूप ही है कि आपका स्वरूप नहीं है, है कि नहीं? आपसे भिन्न है कि आपसे भिन्न नहीं है? <laughs> ये विचार चल रहा है, है ना?
क्या है भगवान?
ये वृंदावन के प्रसाद।
हाँ रिकॉर्डिंग हो रहा है। क्या है? है? हर हर महादेव करो। है कि नहीं? अयोध्या अयोध्या में जाए तो जय श्री राम करो, और क्या है? सब ब्रह्म रूप है ही हो। क्यों भाई, सही है ना?
सही है।
<laughs> परमात्मा तो एक ही है। नाम कुछ भी कह लो, रूप कुछ भी कह लो, परमात्मा ही है। है कि नहीं? <clears throat> इसलिए हमने राधे राधे कहा। चलो तो कहते हैं कि ब्रह्म आत्मा वा भवेत, है, अनात्मा रूपकम वा भवे हम्म ब्रह्म आत्मा है कि ब्रह्म आत्मा नहीं है, ये विचार कर लो। <laughs> ठीक है ना? <clears throat> यदि ब्रह्म आत्मा है मतलब ब्रह्म आपका स्वरूप है, समझ में कि नहीं? फिर भी स्वरूप की प्राप्ति नहीं हो रही है, ब्रह्म भाव की प्राप्ति नहीं हो रही है है कि नहीं? तो क्या मानना चाहिए? भ्रांति मानना चाहिए। ब्रह्म आपका स्वरूप है, फिर भी मैं ब्रह्म नहीं हूँ, है कि नहीं? तो ये ब्रह्म भाव की प्राप्ति न होना, ये मोह है कि नहीं? मोह मतलब अज्ञान, अज्ञान ही मानना पड़ेगा, समझ में कि नहीं? ये कह रहे हैं, ठीक है। और इतरस्यपि अनात्मनः, यदि ब्रह्म आत्मा नहीं है, ब्रह्म आपसे भिन्न है, है कि नहीं? तो क्या करने पर ब्रह्म की प्राप्ति होगी? हम्म बोलो। आपका स्वरूप ब्रह्म कभी हो सकता है? ब्रह्म यदि आपका स्वरूप कभी भी नहीं है तो क्या करने पर आप ब्रह्म हो जाओगे? हम्म बताओ, बताओ कोई।
भी नहीं होगा।
कभी नहीं। हाँ हाँ, विचार करने से क्या होगा?
विचार विचार।
आपका स्वरूप, भैया आपका स्वरूप ब्रह्म नहीं है तो कुछ भी कर लो, आप ब्रह्म रूप कैसे होंगे, है कि नहीं? लेकिन आपका स्वरूप ब्रह्म है, हैं, फिर भी उसकी प्राप्ति नहीं हो रही है तो अज्ञान है। उसकी प्राप्ति ज्ञान से ही होगी, बस। ज्ञान से केवल अज्ञान को दूरी करना है। कर्म का क्या उपयोग है? कर्म का फिर क्या उपयोग है? ये तात्पर्य है, ठीक है। आपका स्वरूप ब्रह्म है, मतलब ब्रह्म ही आत्मा है, फिर भी मैं ब्रह्म हूँ यदि ज्ञान नहीं हो रहा है, इसका मतलब अज्ञान है। उसकी प्राप्ति ज्ञान से होगी तो कर्म का कोई विनियोग नहीं है। हाँ, चित्त को शुद्ध करने के लिए कर्म तो चाहिए, इसका निराकरण हम नहीं कर रहे हैं। यदि ब्रह्म आत्मा नहीं है हाँ तो चाहे केवल ज्ञान हो अथवा ज्ञान समुचित कर्म हो, कुछ भी करो, आप कभी ब्रह्म रूप नहीं हो सकते। है कि नहीं? ये कहना चाह रहा है। <clears throat> देखो भाई, <clears throat> अगला श्लोक है, थोड़ी टीका देख लो। है भेदा भेदा पक्षे, यदि तुम ब्रह्म में भेदाभेद मानते हो, भेद भी होता है अभेद भी होता है। आज रोज ही हो रहे और क्या है। <clears throat> चलो टीका है। भेदाभेद पक्षे जीव परमात्मनोस, जीवात्मा और परमात्मा में भेद मानते हो, अभेद भी मानते हो, तब तो भाई संसार दशायाम अपि अभेदम है कि नहीं? संसार दशा में भी अभेदम केचित इच्छन्ति, क्योंकि ब्रह्म और आत्मा में भेदाभेद मानते हैं ना, ये निम्बार्क आचार्य लोग मानते हैं ऐसा। <clears throat> और केचित तो संसार दशायाम भेद एव, और कुछ लोग क्या मानते हैं भाई, संसार दशा में तो भेद ही रहता है और मुक्ति दशा में क्या हो जाएगा, अभेद हो जाएगा। <laughs> समझ में कि नहीं? संसार की प्राप्ति के समय ब्रह्म और आत्मा में क्या हो जाएगा, भेद हो जाएगा, और मुक्त हो जाएँगे तो ब्रह्म और आत्मा क्या हो जाएँगे, एक हो जाएँगे। ऐसा है, समझ में आया? <laughs> इसका मतलब क्या मान लिया, सत्य मान लिया। भेद को क्या मान लिया, सत्य मान लिया। नहीं, संसारी अवस्था में जीवात्मा परमात्मा में क्या रहेगा, भेद रहेगा। हो गया, सत्य भेद रहेगा। और मुक्त हो जाएँगे तो जीवात्मा परमात्मा एक हो जाएँगे, है कि नहीं? ऐसा है कि आपके सिद्धांत के अनुसार <laughs> हर समय ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। हर समय जीवात्मा परमात्मा में तो अभेद ही रहता है। यही अद्वैत वेदांत का सिद्धांत है, समझे कि नहीं? लेकिन जो लोग सत्य मानते हैं भेद को, संसार को, संसार को यदि सत्य मानेंगे तो संसार दशा में जीवात्मा परमात्मा भेद ही रहेगा, है कि नहीं? मुक्ति दशा में दोनों एक हो जाएँगे, जीवात्मा परमात्मा, ऐसा कुछ लोग मानते हैं। तत्र आद्य कल्पम दूषयति। हाँ, ठीक ठीक भाव को समझ कर रख लो, समझ में है ना? <clears throat> तो ब्रह्म आपका स्वरूप है, ठीक है ना भाई? ब्रह्म ही आपका स्वरूप है। हम्म, ऐसा मानते हो, है कि नहीं? अथवा ब्रह्म आपसे भिन्न है, आपका स्वरूप नहीं है। हाँ, दो पक्ष हो गया। ब्रह्म ही आत्मा है, मतलब आपसे ब्रह्म भिन्न है, है ना, एक पक्ष हो गया। ब्रह्म आपसे भिन्न है कि भिन्न नहीं है, आपका स्वरूप ही है, दो पक्ष हो गया। आद्य कल्पम दूषयति, यदि भेद ही मानते हो, मतलब ब्रह्म आपसे भिन्न है यदि कहोगे तो क्या दोष हो गया है? तो क्या दोष हो गया? दोष ये हो गया आत्मा अनात्मा, नहीं नहीं, पहला ये पक्ष हुआ ब्रह्म ही आत्मा है, ब्रह्म आपका स्वरूप ही है। यदि ऐसा मानते हो तो ब्रह्म की प्राप्ति नहीं होना ये क्या हो गया? अज्ञान से है। और द्वितीयम दूषयति, ब्रह्म आपसे हमेशा भिन्न ही है, है कि नहीं? हाँ, आपका स्वरूप ब्रह्म नहीं है, ब्रह्म आपसे भिन्न है यदि मानेंगे तो क्या हो जाएगा? हैं, दोषयति, ये दोष होगा कि ब्रह्म आपसे भिन्न ही रहेगा हमेशा, कुछ भी कर लो, चाहे ज्ञान हो चाहे ज्ञान समुचित कर्म समुचित ज्ञान हो, कभी भी ब्रह्म रूपता की प्राप्ति नहीं हो सकती। <clears throat> इतरस्य सत्तो हो व्यतिरिक्तस्य, इतर मतलब आपसे व्यतिरिक्त है ब्राह्मण, तो ब्रह्म कैसा हो जाएगा फिर? अनात्मत्वात् अनाप्तिरेव, ब्रह्म अनात्मा होने से, आपसे भिन्न होने से है वो हमेशा अनाप्तिरेव, ब्रह्म की प्राप्ति कभी नहीं हो सकती। न तो कदाचित अपि आपति स्यात्, कभी भी ब्रह्म की प्राप्ति नहीं हो सकती। दो पक्ष समझ में आ रहा है, ब्रह्म ही आत्मा है, एक पक्ष हो गया, और दूसरा पक्ष क्या हो गया? ब्रह्म आत्मा नहीं है। दो पक्ष पकड़ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है भैया आप लोगों को? आ रहा है, आ रहा है। हम्म, मतलब अभेद है कि भेद है, ये तात्पर्य हो गया। अभेद यदि हो गया तो ब्रह्म ही आत्मा है, है कि नहीं? और भेद हो गया मतलब ब्रह्म आत्मा नहीं है, आपसे ब्रह्म भिन्न है, <laughs> है कि नहीं? ऐसा है। न तो कदाचित अपि आपति स्यात् कर्मणा ज्ञानेन वा इत्यर्थ। ब्रह्म यदि आपसे भिन्न है, आपका स्वरूप यदि ब्रह्म नहीं मानोगे, है ना, चाहे कर्म से हो चाहे ज्ञान से हो अथवा कर्म समुचित ज्ञान से हो, लेकिन प्राप्ति कभी भी नहीं हो सकती। <clears throat> ऐसा बोलते हैं।
अच्छा अगला श्लोक देखो, सत्तर नंबर में। थोड़ी टीका है। अस्तु अभेद पक्षे मोहात अनाप्ति। ही अभेद पक्ष है। ब्रह्म और आत्मा में अभेद है। आपका स्वरूप ब्रह्म ही है। फिर भी उसकी प्राप्ति नहीं हो रही है। इसका मतलब मोहात। मोह मतलब अज्ञान। <laughs> अज्ञान को मोह कहते हैं। यद्यपि मोह शब्द का अर्थ होता है विक्षेप, मोह वैचित्य, लेकिन विक्षेप कैसे होता है? अज्ञान से होता है, क्योंकि अज्ञान के दो शक्ति है ना, आवरण शक्ति और विक्षेप शक्ति है। <laughs> विक्षेप शक्ति है, ठीक है। हाँ तो ज़्यादा खतरनाक कौन है? बंधन का हेतु कौन है? आवरण। हाँ ठीक कह रहे आवरण, हाँ विक्षेप है, लेकिन कैसा विक्षेप है? आवरण पूर्वक यदि विक्षेप हो, वो बंधन का हेतु है। समझ में कि नहीं? हाँ केवल विक्षेप बंधन का हेतु नहीं है। आवरण पूर्वक यदि विक्षेप हो जाए तब बंधन होगा। सही है? सही है कि नहीं सही है? सही है? <laughs> सही है। तो आवरण आवरण पूर्वक विक्षेपण से क्या होता है? संसार को सत्य मानोगे, धर्म है कि नहीं? संसार को सत्य मानोगे ना। जैसे मान लो रस्सी को आपने नहीं जाना, आवरण हो गया, फिर सर्प की बुद्धि हो रही है, सर्प दिख रहा है, वो बंधन का हेतु है, ठीक है ना। अथवा चांदी ले लो, चांदी सीपी को नहीं जाना, आवरण हो गया, फिर आपको चांदी दिखाई दे रही है, विक्षेप हो गया, तो ये भी बंधन का हेतु है। राग होगा ना, चांदी के प्रति राग होगा, सर्प के सर्प से द्वेष होगा। लेकिन आवरण के बिना जहाँ पर विक्षेप होता है, आवरण के बिना भी विक्षेप होता है क्या? होता है? हम्म आवरण के बिना विक्षेप होता है। ठीक ठीक ठीक, हाँ ठीक ठीक <clears throat> ठीक पकड़ में आ रहा है। है तो आवरण नहीं है फिर भी विक्षेप हो रहा है, वो बंधन का हेतु नहीं होता है। <laughs> ये समझ कर रख लो, ठीक है।
तो देखो यहाँ पर क्या कहते हैं। <clears throat> यहाँ पर आवरण पूर्वक जो मोह हो रहा है अज्ञान, इसी से ब्रह्म की प्राप्ति नहीं हो रही है। हम्म, मतलब ब्रह्म रूपता का भान नहीं हो रहा है, यही है, ठीक है ना। ब्रह्म रूपता की अनुभूति नहीं होना, यही ब्रह्म की अप्राप्ति है। समझ में आया? <clears throat> तथापि फिर भी प्रकृति किम आयतम, प्रकरण जो चल रहा है इसमें क्या आया, क्या हमको प्राप्त हुआ? मूल में देखो है, सत्तर नंबर श्लोक की भूमिका में मूल है। वो कहते हैं तत्र यदि तावद् वास्तवेन एव वृत्तेन ब्रह्म प्राप्तम आत्मस्वाभाव्यात् केवलम आसुर मोह अपिधान मात्रमेव अनाप्ति निमित्तं तस्मिन् पक्षे। देखो, यदि तावद् वास्तवेन एव वृत्तेन ब्रह्म प्राप्तम है कि नहीं, इसलिए ब्रह्म की जो प्राप्ति होगी, ठीक है ना, कैसे वास्तव ब्रह्म की प्राप्ति होगी मालूम है? वास्तवेन एव है कि नहीं, वृत्तेन, ज्ञान दृढ़ होना चाहिए, दृढ़ ज्ञान, वृत्त मतलब दृढ़ है कि नहीं, इसलिए दृढ़ ज्ञान से ही वास्तवेन ब्रह्म प्राप्तम, इसलिए ब्रह्म स्वरूप से प्राप्त होगा। सच में क्यों ब्रह्म स्वरूप से प्राप्त होगा बताओ? आत्मा स्वाभाव्य, क्योंकि ब्रह्म तो आत्मा है ना, आपका स्वरूप ही ब्रह्म है, अयम आत्मा ब्रह्म कह रहा है, है कि नहीं। इसलिए ब्रह्म को आपका स्वरूप ब्रह्म है, उसको यदि प्राप्त करना है तो क्या चाहिए आपको? हैं, जप करना है, ध्यान करना है, अष्टांग योग करना है, तो क्या करना है? कि स्वर्ग जाना है, ब्रह्मलोक जाना है, क्या करना है? कुछ भी कर लो, ज्ञान जब तक नहीं है तब तक ब्रह्मरूपता की प्राप्ति नहीं हो सकती। हम्म, इसलिए ज्ञान ही चाहिए, ज्ञान ही अज्ञान को दूर करेगा। क्यों भाई? <laughs> क्योंकि ब्रह्म आपका स्वरूप हो गया ना, आपका स्वरूप ब्रह्म है, फिर भी उसकी अनुभूति नहीं हो रही है, तो निमित्त हो गया अज्ञान। ब्रह्म रूपता की प्राप्ति न होने का हेतु हो गया अज्ञान, और दूसरा कोई हेतु नहीं है। इसलिए कह रहा आगे देखो, <clears throat> केवलम आसुर मोह अपिधान मात्रमेव अनाप्ति निमित्तम। ब्रह्म की अनाप्ति का निमित्त, प्राप्ति होना, प्राप्ति न होने का निमित्त, न आपति इति अनाप्ति है कि नहीं, तस्या निमित्तम वो हो गया अज्ञान आवरण। इसलिए कहते केवलम आसुर मोह, क्योंकि <clears throat> ब्रह्म को नहीं जानना यही तो असुर का धर्म है। <laughs> ब्रह्म नहीं है, अनुभव नहीं होना अलग चीज़ है, ब्रह्म है ही नहीं, हाँ, अद्वैत ब्रह्म है ही नहीं। ये किसका धर्म है मालूम है? ऐसा मानना। ब्रह्म को किसने देखा है? कहाँ कोई ब्रह्म है? कुछ नहीं दिखता है ब्रह्म। ब्रह्म में कोई प्रमाण नहीं है। ये किसका धर्म मालूम है? <laughs> यही हो असुरों का धर्म है। समय आपको अनुभव हो या ना हो अलग बात है। ब्रह्म में क्या प्रमाण है, कहाँ लिखा है, नहीं बोलते हैं लोग। जैसे कहते हैं मूर्ति पूजा में, मूर्ति पूजा का वर्णन कहाँ है, किस शास्त्र में? लोग बोलते हैं ना जोर जोर से, जैसे कि पूरे शास्त्रों को पढ़ लिया, कहते हैं ना कहाँ लिखा है ऐसा। <laughs> कहाँ लिखा मतलब पूरा पढ़ा है क्या वो शास्त्र को? <laughs> इसी प्रकार से अद्वैत में क्या प्रमाण है? ब्रह्म अद्वैत हो ही नहीं सकता है, बोलते हैं ना लोग। <laughs> ठीक, इसलिए कहा ना अस्तित्व उपलब्धव्य, परमात्मा है पहले ये मानो। <laughs> फिर विचार करना है कि सविशेष है कि निर्विशेष है। और फिर आपने परमात्मा को मान लिया है कि नहीं, फिर ये नहीं कह सकते ब्रह्म अद्वैत कैसे होगा। विचार करो ब्रह्म अद्वैत होगा कि नहीं होगा, आपको लगेगा। इसलिए केवलम आसुर मोह, इसलिए असुर संबंधी ये मोह है, है कि नहीं, <clears throat> कि ब्रह्म आत्मा नहीं हो सकता है ना। इसको क्या करना, अपिधान। अपिधान मतलब क्या है? आवरण। अज्ञान रूपी जो अपिधान है, है कि नहीं, आवरण है, यही हो गया अनाप्ति निमित्तम, यही है अनाप्ति का निमित्त है। <clears throat> हम्म। तस्मिन पक्षे, इसी पक्ष में ये बात कही जा रही है। देखो <clears throat> थोड़ी टीका इसके ऊपर। असुर संबंधी मोह, ये जो मोह है ना, इसको कह दिया आसुर कह दिया है। क्या है आसुर? आत्मा अनवबोध, आत्मा का बोध नहीं होना, मतलब ब्रह्म आत्मा नहीं हो सकता। समझ में ना? <clears throat> ये कहते हैं। और इसका थोड़ा स्पष्टीकरण कि परिच्छिन्न आत्मा अभिमान लक्षण, ये देखो आत्मा को क्या मान लेना, क्या आत्मा है परिच्छिन्न, शरीर हो गया परिच्छिन्न, समझ में आया? परिच्छिन्न शरीर में अभिमान करना, अहम बुद्धि करना है कि यही हो गया आसुर, और कुछ नहीं है। <laughs> शरीर को ही मैं मान लेना, यही हो गया आसुर है। यही असुर संबंधी ज्ञान है, छांदोग्य में कहा ना, विरोचन का ये <laughs> है कि नहीं। <clears throat> इसलिए यही आत्मा है, शरीर ही आत्मा है, तो फिर ब्रह्म तो कहाँ विचार जाएगा उनका।
अच्छा। असुराणाम ही ऐसा उपनिषद इति श्रुते है, छांदोग्य में कहा गया। ये शरीर को मैं मान लेना, शरीर का धर्म को अपना धर्म मान लेना, यही कौन सी उपनिषद है? उपनिषद विद्या। ये कौन सी विद्या है? किसकी विद्या है भाई? असुराणाम, असुरों की यही विद्या है। <clears throat> आगे देखो भाई, सत्तर नंबर श्लोक। मोहापिधान भंगाय नैव कर्माणि कारणम ज्ञानेनैव फलाव्याप्तेर् ज्ञानेनैव फलावाप्तेस् तत्र कर्म निरर्थकम। <clears throat> वो कहते हैं तो ब्रह्म की प्राप्ति नहीं होना इसका निमित्त कौन है? अज्ञान। अज्ञान निवृत्त करेगा कौन? ज्ञान। बस। तो ज्ञान किसके लिए है? अज्ञान को दूर करने के लिए। कर्म क्या करेगा? कर्म अज्ञान को दूर करेगा? हम्म। कर्म अज्ञान को दूर नहीं कर सकता। पहले कहा था कर्म अविद्या का विरोधी नहीं है, ज्ञान अविद्या का विरोधी है। <clears throat> ऐसा कहा। ये मोह अपिधान भंगाय, मोह हो गया अपिधान, ये अविद्या अपने स्वरूप को ढकती है, इसलिए कहता है मोह अपिधान, उसको दूर करने के लिए है कर्माणि नैव कारणम, कर्म कारण नहीं हो सकता। <clears throat> इसलिए ज्ञान से होगा दूर। ज्ञानेन एव फलाव्याप्ते, ब्रह्म स्वरूपता की प्राप्ति है, का हेतु हो गया ज्ञान। इसलिए ज्ञानेन एव फल अवाप्ते, अपने स्वरूप की प्राप्ति रूप जो फल है यही तो ज्ञान से होगा ना। <clears throat> इसलिए तत्र, इसलिए अज्ञान को दूर करने के लिए, मोक्ष की प्राप्ति करने के लिए कर्म निरर्थकम, कर्म तो व्यर्थ है, कर्म का प्रयोजन इसके लिए नहीं है। कर्म का प्रयोजन केवल चित्त को शुद्ध करने के लिए होता है, <clears throat> ऐसा कहा भगवान। इसलिए कर्म का, कर्म के यहाँ पर निंदा नहीं की जा रही है, ये ध्यान में रखना। <laughs> कर्म का तो विनियोग है ही हो, कर्म के बिना नहीं आपका चित्त शुद्ध हो ही नहीं सकता। <clears throat> ऐसा कहा।
इसलिए आपने कभी कर्म किया हो तब तक मनुष्य शरीर मिला है। हाँ इतना ज़रूर है, इतना ज़रूर है, आपने पुण्य कर्म किया है तो मनुष्य शरीर की प्राप्ति हो गई, महापुरुष की प्राप्ति हो गई, है कि नहीं? फिर भी आपका चित्त शुद्ध नहीं है, चित्त शुद्ध आपका नहीं है, समझ में आया ना? चित्त की एकाग्रता नहीं है, पूर्ण वैराग्य नहीं है, समझ में कि नहीं? तो और कर्म नहीं करता है कोई, ठीक है, फिर भी वेदांत का अधिकारी हो सकता है, वेदांत का अधिकारी हो सकता है, हो सकता है, हो सकता है। ध्यान इच्छा के बाद नहीं, इच्छा, इच्छा के बाद नहीं है, <clears throat> इच्छा के बाद नहीं है, है महापुरुष की संगति में रहेगा, समझ में कि नहीं? और कर्तव्य बुद्धि से यदि करेगा वेदांत को, है कि नहीं, श्रवण करेगा तो धीरे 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 चित्त शुद्ध होगा। ये समझ में आया, पकड़ में आया? हाँ, कर्तव्य बुद्धि से करना पड़ता है। हाँ, ज्ञान का अधिकारी तो नहीं है, जब तक साधन चतुष्टय संपन्न नहीं होता है तब तक ज्ञान का अधिकारी नहीं हो सकता है, लेकिन कर्तव्य बुद्धि से सुनने का अधिकारी बन सकता है। क्या समय है? वेदांत तो सुनने का अधिकारी बन सकता है, सुनने का अधिकारी श्रद्धावान है, श्रद्धावान है ना, है कि नहीं? ये समझना पड़ता है। इसलिए वेदांत का श्रवण सबसे उत्कृष्ट साधन कहा गया, लेकिन कर्तव्य दृष्टि हो तो वेदांत सुनना मेरा कर्तव्य, इससे क्या होगा भगवान जाने, वो भगवान के ऊपर छोड़ दो। <laughs> सच में कि नहीं? तब उसका कल्याण हो सकता है। गुरु की सेवा मेरा कर्तव्य है, उसे क्या होगा वो गुरु जाने परमात्मा जाने, मैं इससे कोई मतलब नहीं, मुझे तो आज्ञा का पालन करना है बस, है कि नहीं? तब तक उसका कल्याण हो सकता है। <clears throat> ठीक है, जागादि कर्म नहीं कर रहा है तभी उसका कल्याण हो सकता है। धर्म है, हाँ, लेकिन ये रखो, <laughs> लेकिन या आप मान लो कि जो है आपको जो कर्म प्राप्त हुआ है, संध्या वंदन आदि ये सब आदि, हाँ, उसको नहीं करेगा तो प्रत्यवाय दोष तो लगेगा उनको। क्या लगेगा? प्रत्यवाय दोष तो लगेगा ना, वो विक्षेप होता है ना, आगे आगे जा कर के विक्षेप डाल देगा वो। हाँ, ये सब देखना पड़ता है। <clears throat> आगे बढ़े।
अनात्म रूप के तो थोड़ी टीका है। एवं प्रथमा विकल्प दूषणम प्रपंचयति अनात्म इति। प्रथम विकल्प के बदले द्वितीय विकल्प करना चाहिए। टिप्पणी में दिया है देखो। दूसरा विकल्प क्या मालूम है? ब्रह्म आत्मा नहीं है, आपसे ब्रह्म भिन्न है। समझ में कि नहीं? ऐसा यदि मानते हो है, तब भी ज्ञान का क्या प्रयोजन फिर? कर्म का क्या प्रयोजन है? चाहे ज्ञान हो चाहे ज्ञान न हो, चाहे कर्म हो चाहे कर्म न हो, ब्रह्म तो हमेशा हमेशा आपसे भिन्न ही रहेगा। <laughs> आप केवल ब्रह्म हो सकते, आप कभी ब्रह्म रूप नहीं हो सकते। इसलिए कह रहे हैं आगे, अनात्मा रूप के तो ब्रह्मणि, ब्रह्म यदि आत्मा नहीं है, है कि नहीं? इसलिए सुधार देना इसको भाई। ये जो टीका में दिया है एवं प्रथम विकल्प दूषणम, है कि नहीं? प्रथम से क्या लेंगे यहाँ पर? हम्म द्वितीय, हाँ द्वितीय, हाँ उसको हाँ निकाल कर द्वितीय कर दो। दूसरा जो विकल्प कहा है, ब्रह्म आत्मा नहीं है, ऐसा मानते हो तो उसका विचार किया जा रहा है। अनात्म रूप के तो ब्रह्मणि, ब्रह्म आत्मा नहीं है, तो भाई न कर्म साधन भावम प्रतिपद्यते। ये कर्म क्या करेगा बताओ? कर्म साधन नहीं हो सकता है। ब्रह्म की प्राप्ति के लिए कर्म साधन नहीं हो सकता। बोलते ज्ञान होगा क्या? तो ज्ञान भी क्या करेगा? <laughs> ज्ञान भी आपको ब्रह्म रूपता को प्राप्त नहीं करा सकता। ब्रह्म तो आपसे भिन्न ही रहेगा। इसलिए कहा ना भी ज्ञानम, चलो मिला दो ज्ञान और कर्म को, तब भी नहीं हो सकता। कर्म समुचितम असमुचितम वा, चाहे कि कर्म के साथ ज्ञान का समुच्चय हो चाहे समुच्चय न हो, तो तीन पक्ष हो गया। केवल कर्म भी ब्रह्म को प्राप्त नहीं कर सकता, केवल ज्ञान भी नहीं, अथवा समुचित भी नहीं, तीन पक्ष हो गया। <clears throat> यस्मात्, क्यों भाई ऐसा कह रहे हो? अन्यत्वम सतएव साधकस्य, ये देखो भाई, क्योंकि ब्रह्म आपसे भिन्न हो गया ना। ब्रह्म कैसा हो गया? भिन्न हो गया। क्योंकि साधक जो जो ब्रह्म को प्राप्त करना चाहता है, वो जो साधक है वो तो ब्रह्म से भिन्न है ना। इसलिए कुछ भी करो आप ब्रह्म रूप तो नहीं हो सकते। <laughs> इसलिए कहा भिन्न तो भिन्न ही रहेगा ना, अभिन्न कैसे हो जाएगा? ब्रह्मणोपि अन्यत्वम सतएव सिद्धम। इसी प्रकार ब्रह्म भी क्या है? आपसे भिन्न है। आप भी ब्रह्म से भिन्न हो, ब्रह्म भी आपसे भिन्न है, <clears throat> ऐसा कह रहे।
इसलिए स्वतः अन्यत्वे अपि अन्यत्व अनन्यत्व सिद्धये साधन अपेक्षा इत्याह। अरे भाई, पहले भिन्न था और अभिन्नत्व को प्राप्त करने के लिए साधन तो करना पड़ेगा, ऐसा मानते हैं ना लोग। <laughs> इसलिए साधन तो करना पड़ेगा ना। तब कहते हैं ऐसा होने पर नहीं होगा ना, भिन्न तो भिन्न रहेगा। <clears throat> अनन्यस्यान्यात्मता प्राप्तो न क्वचित हेतु संभवः। तस्मिन् सत्यपि नो नष्टः परात्मानं प्रपद्यते। इकहत्तर नंबर में कह रहे हैं, अन्यस्य अन्यत्मता प्राप्तो है कि नहीं, न क्वचित हेतु संभव। है देखे, जो अन्य है, जो अन्य आपसे भिन्न है, उसको यदि आपको प्राप्त करना है आत्म रूप से, है ना, <clears throat> तो भाई क्या होगा? क्वचित हेतु संभव न क्वचित हेतु संभव है कि नहीं। इसमें किसी प्रकार का हेतु नहीं आ सकता है। जो आपसे भिन्न हो, है ना, उसके साथ एक हो जाए आप, है ना, उसमें कोई हेतु बनेगा? उसमें कोई हेतु तो नहीं बन सकता है, <clears throat> है ना। तस्मिन सत्यपि हम्म, बोलते कि नष्ट परमात्मा प्रपद्यते, जब तक आप भिन्न हो तब तक आप ब्रह्मरूप नहीं हो सकते। और आप यदि नष्ट हो गए तो, आप यदि नष्ट हो गए तो आप परमात्मा को प्राप्त करेंगे नहीं करेंगे? हम्म, क्या कह रहे हैं? <laughs> आप रहोगे नहीं तो कौन प्राप्त करेगा? आप रहेंगे तब तो प्राप्त करोगे। <laughs> इसलिए जब तक आप हो अलग ब्रह्म से तब तक आप कभी ब्रह्म रूप नहीं हो सकते। आप यदि नष्ट हो गए तो फिर प्राप्त कौन करेगा ब्रह्म को? <laughs> तो वो तो पहले से भी आप हो, फिर वो तो पहले से भी आप हो ना। <laughs> इसलिए जब तक हो तब तक आप ब्रह्म रूप नहीं हो सकते हैं। आपका अस्तित्व ये समाप्त हो गया तो फिर वो ब्रह्म को कौन प्राप्त किया फिर?
प्राप्त करने वाला जब रहे तब तो होगा ना, वही तो कह रहा हूँ आपको। इसलिए भेद हाँ यदि आरोपित मानोगे भेद को तब तो हो जाएगा। सत्य मानोगे जब तक आप भिन्न हो ब्रह्म से तब तक ब्रह्म की प्राप्ति नहीं हो सकती। आप यदि नष्ट हो जाएगा कहोगे तब भी ब्रह्म की प्राप्ति नहीं हो सकती। हाँ ये मानना चाहिए, ठीक है। <clears throat> ऐसा होता है भाई। <laughs> अच्छा भाई, थोड़ी टीकाएँ पंक्ति आई। हम्म हम्म क्या नाश होगा? नहीं, नाश किसका होगा? बोलो ना। हाँ।